स्टार्ट है, चलिए भाई। Hello, very good evening to all, सभी को नमस्कार। मैं अवधेश Dixit आप सभी का इस YouTube चैनल पर स्वागत करता हूं। आ जाइए लाइव। और सबसे पहले ये बताइए, ये जो सेशंस चल रहे हैं, क्या ये हेल्पफुल हो रहे हैं या नहीं? हाँ या ना? कुछ बढ़िया सवाल देखने को मिल रहे हैं, कुछ बढ़िया अप्रोच जानने को मिल रही है, चाहे आपने कहीं से भी पढ़े थे ये चैप्टर्स। हाँ जी, बाकी जिनने सेशन शेयर लाइक नहीं किया, कर दिया करो भाई। हैं निलिशा, विभिन्न, Vipin, Vaibhav, Deepu, very good evening. Anand, चलिए गुड इवनिंग है सभी को, फायदेमंद लग रहे हैं ना? तो इसी प्रकार से आज का जो ये सेशन होगा, हम इसमें मिक्सचर एंड एलिगेशन के बढ़िया सवाल करेंगे बिना किसी ट्रिक के। देखो, मैंने आपको हमेशा कहा है कि अगर सिलेक्शन लेना है, टॉप हंड्रेड टू हंड्रेड में आना है या पाँच सौ या हज़ार, देखो टॉप हंड्रेड में आने के लिए उस दिन आपका लक भी काम देना चाहिए। और लक कब काम देगा? जब आपने मेहनत करी होगी ढेर सारी। मतलब एग्जाम्पल दे दूं, फिर सवाल में आगे बढ़ना शुरू कर देंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पर बिल्कुल सवालों को बेसिक से उठाएंगे, लेकिन मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि आपने मिक्सचर एलिगेशन कहीं थोड़ा बहुत पढ़ा हुआ है, ठीक है। देखो यार, लक एग्जाम हम कह तो देते हैं यार फलाने दिन उसकी लक चल गई होगी, लेकिन लक चलेगी कब? आपने मेहनत करी, आपने मान लो जी के जी एस कहीं से पढ़ा था, आपने बहुत सारे करंट अफेयर्स के सवाल कहीं से पढ़े थे, अरे तभी तो आप दो सवालों में या दो ऑप्शंस में एलिमिनेशन लगा पाओगे कि यार ये दोनों तो होंगे नहीं, मेरे को इन दोनों में डाउट है। इसी तरीके से मैथ्स में सवाल को देखते रहे यार ये दोनों ऑप्शन नहीं हो सकते क्योंकि ये फलाने नंबर से नहीं कट रहे हैं, तो इन दोनों में से कोई एक होगा। तो लक जो है वो ये भी उसकी काम करती है जब आप हार्डवर्क करते हो। बोलते हैं ना, success is where hard work meets luck. तो हार्डवर्क लक को मीट करती है, बिना हार्डवर्क के लक नहीं काम करेगी। क्लियर है? चलिए तो सेशन को स्टार्ट कर दें बिल्कुल बेहतरीन ढंग से। चलिए तो सेशन को कर रहे हैं हम स्टार्ट। जैसा कि यहाँ पे लिखा है कि मिक्सचर एलिगेशन के 20 बेस्ट क्वेश्चंस हम करेंगे, तो आज 10 करेंगे, फिर कल ब्रेक रहेगा, फिर फ्राइडे को हम करेंगे। तो वेडनेसडे नेक्स्ट सेशन आपका फ्राइडे को होगा, कल कोई सेशन नहीं होगा, सॉरी नेक्स्ट सेशन आपका थर्सडे को होगा, टुमारो is Wednesday, तो कल छोड़ के परसों हमारा सेकंड सेशन होगा। आ जाइए बिना किसी विलंब के पहले सवाल को उठाते हैं, आप ट्राई करिए, आंसर बताइए आपका कितना आ रहा है। सभी को गुड इवनिंग हो चुकी है, अब आप आंसर बताइए।
निलिशा का आंसर आ चुका है। अमित ने क्या कहा, सर मेरे को इन्विजिलेटर एंड ने टाइपिंग रीटाइप करने को कहा और मैंने दोबारा टाइप कर दिया सीजीएल मेंस में, पोस्ट प्रेफरेंस भर दिया है, क्या एक्सपेक्ट करूं? भाई एक्सपेक्ट क्या करोगे, जितना रैंक आ दिखा रहा है उस हिसाब से कुछ सोचो। आ जाइए करें डिस्कस। सचिन कल उम्मीद है कि कल अपलोड हो जाएंगे, ठीक है। कल ज्योमेट्री हम अपलोड कर रहे हैं, इसी चैनल पर अपलोड कर रहे हैं, ठीक है। अभी बीच में जो टाइम गुजर गया था वो पोस्ट प्रेफरेंस के चक्कर में मैं थोड़ा सा बिजी था, ठीक है। बाकी कल हम जो है यहाँ पर ज्योमेट्री अपलोड करेंगे। Is it clear to every छात्र? करें इस सवाल को। केवल हमारे पास दो आंसर्स आए, एक नीलेशा का आया है और एक वैष्णवी का आया है। आ जाइए डिस्कस करते हैं। देखो कब का सवाल है, एमटीएस का पूछा गया सवाल है, ठीक है। सवाल क्या कह रहा है, बाबूलाल जो है <laughs> वो एक जूस कॉर्नर चलाते हैं एक पार्क के बाहर और गिलोय का जूस बेचते हैं। देख रहे हो, जब से कोरोना के बाद से जूस भी अब गिलोय का सवाल आने लग गया है कि गिलोय का जूस बेच रहे हैं जिसमें गिलोय और वाटर है। सुबह initially he had 19 litre of juice which had giloy and water. तो देखो गिलोय और वाटर है, अब इसमें किस किस का Ratio बता रखा है, गिलोय और वाटर का Ratio 2 और 9 बता रखा है। क्या आप मुझे बता सकते हैं स्टार्टिंग क्वांटिटी कितनी थी? आपने कहा सर 19 लीटर थी। उसमें से क्या करता है वो 2.5 लीटर बेच देता है, तो इसमें से 2.5 लीटर बेचोगे तो कितना लीटर बचा, 16.5 लीटर बचा। इस 16.5 लीटर में क्या है Ratio बताओ, सवाल में तो दिया नहीं है। तो क्या ये वाला सवाल हमने किया है या नहीं किया है कि जितना निकाला उतना ही डाला वाला टाइप होता है या फिर जितना निकाला कुछ और डाला। तो अगर एक बात बताइए, अगर आपके पास टू Ratio नाइन है 19 लीटर, अगर आप उसमें से कितना भी निकाल लोगे तो भी आपके पास उतना ही Ratio रहता है। ये कंसेप्ट यहाँ पे लगा है। जब आपने एक जूस ले लिया, उसमें अगर दो चीजों का Ratio टू नाइन है तो उसकी हर एक बूंद में जो Ratio रहता है वो कितना रहता है, यही तो रहता है। ये कंसेप्ट आता है ना। आगे वो कह रहा है कि उसके बाद वो क्या करता है, उसे डाइल्यूट करने के लिए, अब तो 1.5 लीटर तो चले गया उसके पास, सॉरी कितने लीटर चले गए, 2.5 लीटर तो चले गए उसके पास से, तो उसके बाद वो कुछ वाटर ऐड करता है, कितना ऐड करता है हमें नहीं बताया। और अब गिलोय और वाटर का जो Ratio है वो वन Ratio फाइव हो जाता है। एक्चुअली क्या होता है, हमारे दिमाग को आदत होती है उसी सेम लैंग्वेज के सवाल को पढ़ने की।
अगर इसी सवाल में मिल्क और वाटर कर देता ना, गिलोय विलोय को नहीं मिलाता, कड़वा ना करता सवाल को, तो सब कर जाते। ये सवाल आपने किया नहीं है क्या? ये वन Ratio फाइव हो गया जब वाटर मिलाया है, तो क्या पूछ रहा है बताइए कितना पानी मिला है। अरे यही सवाल तो हो गया कि भाई अगर वाटर मिलाया है तो गिलोय कैसे बदल रहा है, तो गिलोय को क्या करोगे कांस्टेंट, तो इसको भी टू बना लिया, तो टू बनाने के लिए टेन बन गया, ठीक है। अब ये कितना बढ़ गया, एक Ratio, इसी एक Ratio की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है, कहाँ से निकालोगे? तो आप कहोगे सर देखो सवाल में साढ़े सोलह लीटर, साढ़े सोलह लीटर जो है ग्यारह Ratio की वैल्यू है, नाइन प्लस टू ही तो ये है ना। अब इसका रोल तो खत्म हो गया, आप सॉल्व किसको कर रहे हो, इन दोनों को। यानी एग्जाम में आप सिर्फ करते कि यार साढ़े सोलह जो है ये नौ और दो ग्यारह Ratio की वैल्यू है एक लीटर की, पता करनी है। डेसिमल यहाँ पर जीरो आ गया, ग्यारह से गया कितनी बार, इलेवन वन जा इलेवन, इलेवन फाइव जा फिफ्टीन, और ये जीरो यहाँ पर आ गया। सो the answer is डेढ़ लीटर। समझ में आई बात, हाँ या ना? आगे बढ़े। दिलप्रीत की आज पहली क्लास है, आखिरी नहीं होने देंगे। देखिए अगर आपने मिक्सचर एलिगेशन पढ़ा है तभी इस सेशन को अटेंड करना, तब ज़्यादा मजा आएगा, वरना समझ में आएगा कि पता नहीं क्या चल रहा है, वरना आप बोलोगे पता नहीं क्या चल रहा है। देखिए जो भी स्टूडेंट्स अगर कहीं पर Paid Course नहीं लिए हैं, लेना चाहते हैं, मुझसे केवल मैथ्स अगर पढ़ना चाहते हो तो इंस्पेक्टर बैच 1.0 में एनरोल कर सकते हो। फीस ये है, ऐप पर ज़्यादा शो करेगा, ये आपका डिस्काउंट कोड रहेगा, फीस इतनी हो जाएगी। कोई भी कोर्स परचेज करोगे ये कोड अप्लाई कर देना। अगर आप कहो नहीं सर मैं इंग्लिश मैथ रीजनिंग जी के सब कुछ पढ़ना चाहता हूं, तो आप एसएससी सीजीएल महापैक में ज्वाइन कर सकते हो। फीस उसकी ये है, ऐप पर ज़्यादा शो करेगा, ये कोड यूज़ करना है। ये सारे ही बैच इसके अंदर होंगे। जो अलग एक्स्ट्रा फीचर आपको मिलेगा वो है मेंटरशिप सेशंस। आपको यहाँ पर मेंटरशिप के सेशन मेरे द्वारा और बाकी जो एजुकेटर्स सिलेक्टेड हैं, इंग्लिश में 135 में 135, रीजनिंग में इस, इस साल 90 में से 87 और जीके में सिलेक्टेड जो अपने कैंडिडेट हैं उनके जो अच्छे नंबर हैं वो सब एजुकेटर यहाँ पढ़ा रहे हैं, तो उनसे आप मेंटरशिप यानी कि बातचीत कर सकते हो। जूम सेशन टाइप इंटरफेस रहेगा ऐप पर, ये वीकली होता है सेशन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल ये रहा आपके सामने, आंसर बताइए आपका कितना आ रहा है, बताइए किसका आंसर आएगा सबसे पहले। जिसने सेशन अटेंड किए हैं वही आंसर बता पाएंगे। बढ़िया बढ़िया सवाल है।
बताइए। नेट इशू आ रहा है, बफरिंग हो रही है वैष्णवी, बारिश का वैसे मौसम है, हो सकता है ऐसा। शिवानी ने आंसर बताया है वन, निलिशा ने आंसर बताया है टू। वन है या टू है? वन या टू? ए बी सी डी या फिर टाइप करिएगा, ठीक है। मैथ वीक है दिलप्रीत, कोई दिक्कत नहीं है, आपको यहाँ पर हमारे प्रीवियस सेशंस मिल जाएंगे प्लेलिस्ट में। वैसे ये सवाल हमने यहाँ पर फ्री सेशन में भी डिस्कस किया है, नहीं किया है बताइए। हम्म भाई आ जाइए। सवाल क्या कह रहा है, देखो आपको कंसेप्ट को पकड़ना पड़ेगा, वो जो कह रहा है उसको पकड़ो, जो इन्फॉर्मेशन दिया उसको समझिए। कह रहा है एक बीकर है जिसमें एसिड और वाटर का जो Ratio है, किसका, एसिड और वाटर का जो Ratio है ये एक अनुपात एक्स है, ठीक है यार। आगे कह रहा है जब मैं 300 ml, मैं क्या ले लूं, मैं ये 300 ml तो मिक्सचर ले लूं, ठीक है, और इसमें 50 ml water add कर दूं, और इसमें जब 50 ml water add कर देता हूं तो एसिड और वाटर का Ratio क्या हो जाता है, अरे मेंस पेंस मत देखो, सब एक ही बात है, तब ये जो Ratio है ये टू Ratio फाइव हो जाता है, हाँ या ना। जब हमने वाटर 50 ml ले लिया और ये 300 ml ले लिया, बात सही है। अब बताओ 300 और 50 350 हो गया, इसका मतलब ये टोटल कितना है, 350 है। भाई 300 तो हमने मिक्सचर लिया और 50 जो है कहाँ लिखा है, कहाँ लिखा है, यहाँ लिखा है। 50 ml हमने पानी लिया तो ये 350 ml है, तो सात Ratio की वैल्यू 350, सात Ratio की वैल्यू 350, तो एक की वैल्यू 50 हो गई, तो इस 5 ml की वैल्यू या 5 Ratio की वैल्यू 250 और इस दो की वैल्यू कितनी हो जाएगी फिर 100 हो गया ना 350। तो अब बताओ ये 250 है, ये 100 है, तो जरा इसमें से, जरा इसमें से वापस जाना पीछे, 50 ml पानी को निकाल दो तो ये कितना हो गया, 200 हो गया। और क्या हमने एसिड में कोई चेंज किया, नहीं किया, तो एसिड उतना का उतना हो गया, यानी कि स्टार्टिंग में जो Ratio था वो 100 Ratio 200 यानी 1 Ratio टू था, यहाँ पर 1 है तो 1 Ratio टू, यानी कि x की जगह कौन आ जाएगा बताओ, क्या ये बात क्लियर है? ये Ratio कितना हो गया, 1 Ratio टू, तो x की वैल्यू कितनी आ गई, 2 आ गई। डन है, आगे बढ़े। अरे हाँ या ना, अरे बताओ सवाल कैसे लग रहे हैं? जो स्टूडेंट्स पहले कहीं पर मिक्सचर एलिगेशन पढ़े हैं, दो सवाल दोनों बढ़िया सवाल, कोई ट्रिक नहीं, केवल और केवल कंसेप्ट से किया ना। चलिए आगे बताइए, इस सवाल का उत्तर क्या होगा?
कई कोई कहता है कि सर वहाँ बढ़िया पढ़ाते हैं, वहाँ बढ़िया पढ़ाते हैं। मेन बात यार ये है सीधी, आप कंपेयर करोगे तभी तो समझ में आएगा कि कहाँ बढ़िया पढ़ा रहे हैं। वैसे जहाँ भी पढ़ रहे हो सब बढ़िया है, ठीक है। चलिए रॉबिन, Paid Course में यही चल रहा है, बस डिटेल में डिस्कस चल रही है, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास एक सेशन को करने के लिए, एक टॉपिक को करने के लिए दो क्लासेस होती हैं, वहाँ पर हम अपने हिसाब से क्लासेस बढ़ा सकते हैं, समझे। आ जाइए, यहाँ पर क्या रेड अलर्ट है या नहीं है बताओ। यहाँ पर रेड अलर्ट है। जैसे ही मैंने सवाल देखा, एक ऑप्शन छब्बीस नौ है, दूसरा ऑप्शन नौ छब्बीस है, तो मेरे को ध्यान से जाना है इस सवाल में, हड़बड़ी में गड़बड़ी नहीं करनी है। क्या क्या आंसर आ रहे हैं? दिलप्रीत कह रहे हैं सर मैं तो पंजाब अड्डा से आया हूँ। अरे दिलप्रीत पाजी कोई बात नहीं है, ठीक है, लेकिन अच्छा आई हूँ तो दिलप्रीत जी कोई दिक्कत नहीं है। मेन बात ये समझिए कि आप जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं या कर रही हैं, क्या उसमें इस टाइप के सवाल आते हैं? अगर आते हैं तो क्लासेस देखनी है, अदरवाइज स्किप कर सकते हैं। आ जाइए, let us see the question. ऐसा ही सवाल पहले भी एसएससी ने पूछा था, जिसमें ये वाला सवाल था, कौन सा? धरती वाला। I think हमने डिस्कस किया था। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और सदर्न हेमिस्फीयर, उसका Ratio क्या होता है? एक अनुपात एक। इसी प्रकार से ये भी सवाल है, क्या कह रहा है? एक कलर्ड फोटो है, वो जो कलर्ड फोटो है समझना जरा, ये कलर्ड फोटो है जो कि ब्लू और येलो कलर से मिलकर बनाई जाती है। ब्लू और येलो कलर जो यूज किए जा रहे हैं इस पूरी फोटो में वो फोर थ्री है। मतलब अगर मान लो इस फोटो में चार पार्ट अगर येलो, ब्लू कलर, ब्लू पहले है ना, ब्लू कलर यूज किया गया है तो थ्री पार्ट जो है येलो यूज किया गया है। If in upper half, पहले ऊपर वाले हाफ में जो ब्लू और येलो का Ratio है वो दो और तीन है, तो क्या पूछ रहा होगा नीचे वाले हाफ में बताइए। तो नीचे वाले हाफ में बताओ कितना होगा, वो हमने एक्स मान लिया है, ठीक है। तो मेन बात जो वो ये हाफ की कर रहा है सवाल में, वो ये कह रहा है कि यार इसका मतलब ये समझो कि ये पूरा जितना भी है इसमें ये जो पहला पार्ट है अगर आप इसे वन Ratio बोलेंगे तो ये वन, मतलब ये दोनों बराबर हैं। Ratio क्या है, हाफ और हाफ का अनुपात क्या होता है, आधे और आधे का अनुपात क्या है, ये दोनों बराबर हैं, एक अनुपात एक। क्लियर है? तो बताओ आप इस सवाल को दो तरीके से कर सकते हो, या तो सवाल को ब्लू से कर सकते हो या येलो से कर सकते हो। हमने यही डिस्कस किया यार, पहले वाले को उठा लेना। गलती क्या हो जाती है, क्या बताया था कि आप टू बाई थ्री कर दोगे, लेकिन करना क्या होता है, टू है ब्लू, कितने में से, फाइव में से two by five part blue है, दूसरे का मुझे पता नहीं, टोटल क्या है फोर, कितने में से, सेवन में से, तो फोर बाई सेवन। क्या हमने ये बात डिस्कस नहीं करी थी?
कि हम सबको सेम नंबर से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, हाँ करी थी। अच्छा ये Ratio क्या है इन दोनों का, तो आपने कहा सर वन Ratio वन। अब सबको किससे मल्टीप्लाई करोगे, तो आपने कहा सर हमें ये सेवन और फाइव हटाना तो थर्टी फाइव से कर दिया, तो ये भी थर्टी फाइव आ गया यहाँ पर, यहाँ पर भी थर्टी फाइव आ गया और यहाँ पर भी थर्टी फाइव आ गया। काटा पीटी कर दी, फाइव सेवन ज़ा और सेवन फाइव ज़ा, तो ये कितना हो गया, ये हो गया आपका ट्वेंटी, ये कितना हो गया, ये हो गया आपका फोर्टीन। तो बताइए माइनस करके कितना आ रहा है, तो फोर्टीन और ट्वेंटी का डिफरेंस सिक्स, तो इस एक Ratio की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्स। ऐसे इस एक Ratio की वैल्यू कितनी आई, क्योंकि एक की वैल्यू छः तो यहाँ भी एक की वैल्यू छः। अब बताओ इससे ये वाली वैल्यू बड़ी है या छोटी है, आपने कहा सर चौदह से बीस बढ़ रहा है, तो इधर से भी इधर ये बढ़ेगा, कितना बढ़ेगा, छः ही बढ़ेगा, तो यानी इसकी वैल्यू छब्बीस होगी। क्या आपको थर्टी फाइव एक्स की वैल्यू बतानी थी? नहीं, हमने यहाँ पर x माना था ना, तो इस x की वैल्यू बतानी है। तो x की वैल्यू कितनी होगी, छब्बीस अपॉन थर्टी फाइव। इसको कैसे पढ़ोगे, तो आप कहोगे सर अगर ब्लू कलर हमारा छब्बीस है तो ये हमारा ब्लू प्लस येलो होगा, तो ब्लू हमारा छब्बीस है और ब्लू प्लस येलो यानी येलो हो गया नाइन, यानी ट्वेंटी सिक्स को आप थर्टी फाइव में से माइनस कर लोगे, वैसे कर लिया। क्या ये बात क्लियर हुई, समझ में आई बात? अरे राजविंदर कोई बात नहीं है, सवाल समझ रहे हो, मैं आपको समझाते हुए भी चल रहा हूँ। एग्जाम में सीधे आप लिखते, ये तो सब समझाया गया पार्ट है, एग्जाम में हमको सिर्फ इतना वाला पार्ट सॉल्व करना होगा। डन है? आपको क्या देखना है यार, आप कहीं पर भी पढ़ते हो सिर्फ एक चीज देखो कि आपको उस क्वेश्चन को करने में टाइम कितना लग रहा है, क्या बाकी स्टूडेंट्स कर पा रहे हैं, क्या प्रीवियस ईयर सवाल है, हाँ भाई प्रीवियस ईयर सवाल है तो मुझे कितना टाइम लगा। अच्छे सवाल कर रहे हैं, डेढ़ मिनट या सवा मिनट में हो जाने चाहिए अगर मुश्किल है तो, मॉडरेट एक मिनट में, तो ये मॉडरेट लेवल ही है। आ जाइए अगला सवाल आपके सम्मुख ये रहा, आंसर बताइए कितना होगा। सुनील अगर आपका पहला अटेम्प्ट है तो आप एक्साइज इंस्पेक्टर भर दो, पहला अटेम्प्ट है तो ज़्यादा मत सोचो, बेस्ट पोस्ट ऊपर रख लो। पहला अटेम्प्ट मतलब अभी आपके पास अगर एज है, सीजीएल तेईस भी देना है, तो आप सबसे टॉप पर अपनी बेस्ट प्रेफरेंस रख सकते हो, ठीक है, क्योंकि बाईस की ज्वाइनिंग तक तेईस का मेंस हो जाना चाहिए, बाईस की ज्वाइनिंग तक तेईस का मेंस हो जाना चाहिए।
रॉबिन ये वाला सवाल देखो ना भाई, ये वाला सवाल देखो रॉबिन, ठीक है, आ जाइए। तो क्या आंसर आ रहा है? तो वैष्णवी ने बताया है ए, नीलिशा ने बताया है ए, विपिन ने बोला है थ्री, और कह रहे हैं तीन हमने किया, ऑप्शन से किया है, ऑप्शन से किया है। आ जाइए भाई, वैसा ही सवाल है एक हम जो डिस्कस कर चुके हैं। देखिए क्वेश्चन कह रहा है एक जार है जिसमें फ्रूट जूस है और वाटर है, ब्लेंड मतलब उसका वो ब्लेंड व्लेंड करते हैं ना उसमें मिक्सर टाइप में, तो जूस और वाटर, तो जूस और वाटर का जो Ratio है वो फाइव और एक्स है, ठीक है यार। जब हम इसमें एक लीटर वाटर ऐड कर देते हैं, किसमें, चार लीटर इसमें, तो इस चार लीटर में ये ऐड कर दिया एक लीटर, ठीक है। तो हमारे पास जो जूस और वाटर का Ratio बन जाता है वो वन Ratio वन बन जाता है। तो ये चार और एक पाँच हो गया ना, इसका मतलब ये हो गया आपका ढाई लीटर, ये भी हो गया ढाई लीटर, हाँ या ना? हाँ सर बिल्कुल बात सही है। तो बताओ यहाँ से यहाँ आए तो हमने एक लीटर ऐड किया था पानी, तो ऊपर जाओगे वापस यानी ये हो गया डेढ़ लीटर, हाँ या ना? इसका मतलब कि पानी हमारा डेढ़ लीटर था और ये ढाई लीटर ऊपर वैसे का वैसा ही, क्योंकि हमने जूस में चेंज नहीं किया, वाटर में चेंज किया। अब ढाई का मतलब कितना होता है, फाइव बाई टू, Ratio में वन पॉइंट फाइव। एक छोटी सी बात को समझना है ना, मैं आपको अभी सवाल में परिवर्तन करके भी दूंगा, यानी चेंज करके भी दूंगा। आप मुझे एक बात बताइए, ध्यान से सुनना मेरी बात को। हो सकता है कि कल यहाँ पर, कल मतलब जब भी आप एग्जाम दोगे, एग्जामिनर यहाँ पर सेवन Ratio एक्स दे देगा। सुनो, यहाँ पर एग्जामिनर ने अगर दिया होता सेवन Ratio एक्स, तो एक बार आप सॉल्व करके बताइए एक्स की वैल्यू क्या होती, क्योंकि एग्जामिनर थोड़ा-थोड़ा दिमाग लगा रहा है। अगली बार वो दे देगा सेवन Ratio एक्स। अभी तो आपने क्या किया, फाइव बाई टू है तो फाइव है तो ये थ्री हो गया, ठीक है। अगर सेवन Ratio एक्स होता तो बताइए आंसर क्या होता, एक बार कमेंट करके बताइएगा, थोड़ा आगे भी तो सोचना है। हम्म, बताइए, बोलो ना, शांत हो गए भाई। यही सेम सवाल है, आप यहां तक आ गए, 2.5 Ratio 1.5, 7 Ratio x answer है। क्या आप देते? इतना सन्नाटा क्यों है भाई, हैं? इतना सा ही तो आगे बता दिया, बोलो, नहीं तो डिस्कस टाइप करिए भाई साहब, इसमें भी डिस्कस कमेंट कर रहे हैं। एनीबडी? बोलो बड़ी।
बताओ भाई, कुछ तो बोलो, या मेरे पास ही कमेंट नहीं आ रहे हैं, लगे हुए हो। अरे भाई समझो, यहाँ पर फाइव है तो मैं यहाँ पर फाइव बनाऊंगा तो जो भी चीज़ राइट में होगी वो हमारा आंसर होगा। तो भाई हमने यहाँ पर देखा ये फाइव बाई टू है तो टू को राइट में ले गए तो ये बन गया फाइव Ratio थ्री। तो इस क्वेश्चन का आंसर तो थ्री हमने ऐसे दे दिया। अगर यहीं पर होता, समझो अगर यहीं पर एग्जामिनर कल को दे देता, यहाँ पर फाइव Ratio एक्स ना देके सेवन Ratio एक्स होता, मान लो अब मैं यहीं पर चेंज कर देता हूँ, यहाँ पर सवाल होता सेवन, ठीक है। अब x की वैल्यू कितनी आती, तो समझो मतलब कि मुझे यहाँ पर सेवन चाहिए। क्या चाहिए भाई, सेवन चाहिए। तो हमने क्या किया, हमने सबसे पहले सारे पार्ट को हमने क्या किया, हमने ये देखा कि यार हम इसको लिख सकते हैं 1.5 था तो मैंने इसे 15 बाई टू लिख दिया। बात समझ में आ रही है, इस टू से ये टू चले गया तो ये कितना आ गया, ये आ गया वन Ratio थ्री। हाँ या ना, यही था ना, 2.5 यानी फाइव बाई टू, और ये हो गया, sorry I am very very sorry, ये था हमारा 2.5 Ratio 1.5 था ना। तो हमने डेसिमल से डेसिमल उड़ा दिया, पाँच से गए ये तीन बार और पाँच से गए ये पाँच बार, ठीक है। अब मुझे यहाँ पर सेवन चाहिए तो मैंने सबसे पहले वन बना लिया, आ गया। अब दो भाई यहाँ से फाइव को यहाँ ले गए, अब दोनों तरफ सेवन से मल्टीप्लाई कर दिया तो ट्वेंटी वन बाई फाइव हमारा आंसर हो गया। देखो कंपेयर करो ना, ये एक्स है, ये ट्वेंटी वन बाई फाइव है, यहाँ पर भी सेवन और यहाँ पर भी seven. Are you ready for such question? कल एग्जामिनर देखना ये सवाल पूछेगा फॉर श्योर। छोटे छोटे चेंजेस को वो करते जा रहा है, आप देखिए उसको, है ना। अभी देखो ये सवाल आते थे, अब उसने वहां पे गिलोय कर दिया बस, ठीक। आ जाइए अगला सवाल, ये one of the best questions है, ये ये मान लो one of the toughest questions है इस टॉपिक का, Mixture Alligation का एक बहुत बहुत सुंदर सवाल है। जो इस कंसेप्ट को समझ पाएगा, मतलब समझ के कर पाएगा सवाल को, इसका मतलब Mixture Alligation को आपने ढंग से समझ लिया है। करिए जरा इस सवाल को, रटा हुआ नहीं होना चाहिए आंसर कि सर हमने तो सारे सवाल ही रट डाले। बताइए दिलप्रीत, बेसिक्स हम कर चुके हैं इसी चैनल पर डिस्कस, ठीक है।
और बेसिक तो सब स्टूडेंट्स कहीं ना कहीं Paid Course करते हैं, इसलिए अब हमने सोचा <laughs> पता क्या होता है, मतलब आप सबको कभी सेटिस्फाई नहीं कर पाओगे, ये बात आप भी जानते हो। जब हम बेसिक सवाल कराते थे, बेसिक समझाते थे, तो कहते सर बेसिक तो आता है, कुछ बढ़िया सवाल कराओ। ठीक है यार, आपकी बात मानी। फिर जब बढ़िया सवाल कराए, सर बढ़िया सवाल तो तभी कर पाएंगे ना जब आप ही हमें बेसिक भी करवाओगे, तो भाई करवाए क्या है। आ जाइए देखें, आ जाइए सवाल को डिस्कस करते हैं। बहुत सुंदर सवाल है, अगर ये डेढ़ मिनट में भी आप कर पाए तो बहुत बढ़िया। देखो सवाल क्या कह रहा है आपसे, सवाल कह रहा है अगर एक्स बीकर्स 100 एम एल के, जिसमें एसिड और वाटर का Ratio, देखो सबसे पहले क्या कह रहा है उसने, एसिड और वाटर का जो Ratio है वो एक अनुपात चार है। किसमें? एक्स बीकर, अ, 100 एम एल के बीकर्स हैं, 100 एम एल के कुछ कप टाइप की चीजें हैं, उसको मिक्स किया जाता है वाई बीकर्स के साथ, जिसका जो, जो कितने एम एल का है, 200 एम एल का है, और उसमें एसिड और वाटर का Ratio कितना है, तीन Ratio सत्रह। क्या ये बात सही है? ये कितने एम एल का है, अभी यहां नहीं लिखता हूं, मैं लिखता हूं इसे लेफ्ट में, ठीक है। ये कितने एम एल का है, 100 एम एल का है। ये कितने एम एल का है, 200 एम एल का है। ये कितने लिए, ये एक्स कप ले लिए, ये कितने कप लिए, ये वाई कप लिए, ठीक है। अब ऐसा करने के बाद जो रिजल्टिंग मिक्सचर होता है, जो फाइनल हमारा मिक्सचर बनता है, उसमें जो एसिड और वाटर का Ratio है वो कितना है, उन्नीस अनुपात नाइन्टी वन। उसमें जो फाइनल हमारा बनता है उसका Ratio कितना है, नाइनटीन Ratio नाइन्टी वन। क्या ये बात क्लियर है? तो देखो आराम से समझो, अगर हम यहां पर इसको जोड़ें तो ये कितना आ रहा है, 5 आ रहा है, ये कितना आ रहा है, 20 आ रहा है। तो बताओ इसका मतलब क्या है कि अगर ये 5 एम एल का है तो ये 20 एम एल का है, क्या Ratio चल रहा है एम एल में? तो आपको सर वन Ratio फोर चल रहा है। लेकिन इन कप का साइज कितना है, तो इन कप का साइज 1 और 2 के Ratio में, किस Ratio में, 1 और 2 के Ratio में। तो भाई यहाँ पर वन Ratio टू करना है, तो अगर मैं इसे 2 से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये 10 बन जाएगा, ये 20 बन जाएगा। तो 10 और 20 यानी 1 और 2 का Ratio बन गया। तो इसको भी 2 से मल्टीप्लाई किया और इसको भी 2 से मल्टीप्लाई किया। तो अभी <coughs> सॉरी, अभी हमने किस चीज को यूज कर लिया, तो अभी हमने इस चीज को यूज कर लिया, बात सही है। अब बताओ ये हमने कितने बीकर्स लिए एक्स, ये कितने लिए वाई, तो अब ये वही सवाल हो गया कि इसको किस Ratio में मिलाया जाए, तो ये एक्स लेने या वाई लेने हैं। तो बताओ अगर आपने एक्स लिए ये और वाई लिए ये, तो एसिड कितना हो जाएगा, तो आपको सर एसिड होगा 2 इंटू में एक्स और नीचे देखो एसिड थ्री इंटू में वाई, तो two x plus three y की वैल्यू कितनी आएगी, नाइनटीन आएगी। इसी तरीके से eight x plus seventeen y, इसी तरीके से eight x plus seventeen y की जो वैल्यू आएगी that will be ninety one. अब एलिमिनेशन मेथड यूज कर लो यार, यहाँ पर टू है यहाँ पर एट है, दोनों जगह एट बना लें, तो इस इक्वेशन को आपने फोर से मल्टीप्लाई कर दिया तो कितना बन गया, तो नाइनटीन इंटू में फोर, ये हो गया आपका सेवेंटी सिक्स, ये हो गया फोर थ्री जा ट्वेल्व वाई और ये हो गया आपका फोर टू जा एट एक्स। बड़ा कौन सा है ये, बड़े में से छोटे को माइनस कर दिया तो बारह और सात का डिफरेंस आ गया five y is equal to, यहाँ पर क्या डिफरेंस आ रहा है पाँच पंद्रह, इसका मतलब y की वैल्यू आ गई थ्री। अब y की वैल्यू थ्री यहाँ पुट कर दिया आपने तो थ्री थ्री जा नाइन, उन्नीस में से नौ गए दस, टू एक्स की वैल्यू दस, क्या x की वैल्यू पाँच आ गई। सवाल में वो क्या पूछ रहा था, x और y का Ratio बता दो, यानी पाँच अनुपात तीन इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्या ये बात सभी विद्यार्थियों को क्लियर है? बोलो, is it clear to every student? ये सवाल करने का ये तरीका है। ठीक, आगे बढ़े अगले सवाल पर। चलिए इस सवाल का उत्तर बताइएगा। क्लियर हो रहा है, बढ़िया है। देखो क्लियर होना चाहिए, हमसे नहीं हो पाया पहली बार में कोई दिक्कत नहीं, एटलीस्ट हम कुछ सीखें, सीखना इज इंपॉर्टेंट। बिल्कुल आसान सवाल उठाया है, बस यही सोच के उठा लिया है कि यहाँ पर मेंस का सवाल पूछा गया है। नोबिता, यही तो दिक्कत है, जब जो पढ़ रहे होते हैं वो ही पढ़ने का मन नहीं करता है। अब पूछ रहे सर स्टैटिस्टिक्स कब पढ़ाने का प्लान है। ये वाला सवाल अच्छा लगा, आसान था, है ना, बहुत आसान सवाल था, मेंस में पूछा गया था, सीजीएल सत्रह का ही है। कह रहा how many litres of water should be added to साढ़े सात litre mixture of acid and water. तो एसिड और वाटर क्या Ratio है, कंटेनिंग एसिड और वाटर का जो Ratio है वन Ratio टू है। ये कितने लीटर है, ये साढ़े सात लीटर है। रिजल्ट में ट्वेंटी परसेंट एसिड हो जाए तो ट्वेंटी परसेंट का मतलब ट्वेंटी वन Ratio फोर, एक अनुपात चार। क्लियर? तो सवाल क्या कह रहा है, such that the resultant has twenty percent acid in it. ठीक है, अब ये कितना है हमारे पास, अब देखो क्या मिलाने के लिए वो कह रहा है, कह रहा है how many litres of water should be added. अगर वाटर ऐड किया जा रहा है तो एसिड कांस्टेंट रहना चाहिए, एसिड तो कांस्टेंट है। तो देखो कितने Ratio ऐड हो रहे हैं, दो Ratio ऐड हो रहे हैं, तो साढ़े सात लीटर, साढ़े सात लीटर कितने Ratio की वैल्यू है, तीन Ratio की वैल्यू है और दो Ratio की वैल्यू पता करनी है। आंसर आ जाएगा या नहीं?
हाँ या ना? ओके नोबिता, ओके। तो स्टैटिस्टिक्स तो उसी के अंदर हमने कवर किया है ना, डाटा इंटरप्रिटेशन में स्टैटिस्टिक्स कवर किया है, देखो उसको, स्टैटिस्टिक्स अलग से नहीं पढ़ना है अपने को। तो ये कितना आ गया, 2.5 इंटू में 2, 5 is the correct answer. आसान सवाल था। आगे बढ़ेंगे अगले सवाल पर। चलिए, ये सवाल आपके लिए चैलेंजिंग सवाल है। आप इस सवाल को 2 मिनट में कर दें, सही कर दें, बहुत बढ़िया, 2 मिनट्स। चलिए देखें कौन करेगा। बेसिक इसका हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। चलिए भाई 2 मिनट होते हैं समाप्त। क्या ये सवाल आपको समझ में आया एटलीस्ट बताइए। बहुत बहुत सुंदर सवाल है, आईसीआरए एग्जाम का सवाल है, कोई दिक्कत नहीं। मेन बात हमें यहाँ पर ये समझनी है, भले एग्जाम में आप इस सवाल को देखकर स्किप कर दो, बट हमें ये समझना है कि यार अगर हमारे पास टाइम है, क्या हम यहाँ पर इस कंसेप्ट को समझ पा रहे हैं कि सवाल में आगे कैसे बढ़ना है। एग्जाम में इसे छोड़ना बहुत ही बुद्धिमत्ता है, ठीक है, मगर हमें ये समझना है कि यार हो क्या रहा है सवाल में, क्या मुझे वो समझ में आ भी रहा है। आ जाइए सवाल को आराम से समझते हैं एक एक स्टेप को। मेन यहाँ पर जो कंसेप्ट यूज किया जा रहा है वो है क्या, समझो। जैसे एग्जाम्पल के लिए समझना कि आपके पास कोई 20 लीटर मिक्सचर है। कंसेप्ट पहले मैं आपको बता रहा हूँ, ये I think आपको आता ही होगा। 20 लीटर हमारे पास मिक्सचर है जिसमें मिल्क और वाटर किसी Ratio में है, इस तरीके से है कि मिल्क मान लो 15 लीटर है तो वाटर 5 लीटर है, यानी क्या Ratio हो गया, थ्री Ratio वन। तो कंसेप्ट क्या कहता है, अगर आप इसमें से 25% निकालते हो इस पूरे मिश्रण का, ध्यान से सुनना, अगर इस पूरे मिश्रण का यानी 20 लीटर में से अगर आप 25% निकालते हो तो 25% ही ये निकलता है बाहर और 25% ही ये निकलता है। रीजन सबको पता है, नहीं पता है, नहीं पता है तो एक बार डिस्कस करते हैं। देखो जब आप इसका 25% निकालोगे यानी कितना बाहर निकला अगर मैं आपसे पूछूं तो आप कहोगे सर इतना बाहर निकला, किसका, इसका। तो इसी को आप लिख सकते हो कि यार इसका मतलब है 25% बाहर निकला, किसका, दिस प्लस दिस, यानी इसका 25% और इसका 25%। जैसे आप ब्रैकेट को खोलोगे तो मेरे भाई ये इससे मल्टीप्लाई होगा प्लस इससे होगा। बात समझ में आई कि निकला कितना, तो इसका 25%, इसका 25%, यानी टोटल का 25%। इसी तरीके से बचा कितना, अगर मैं पूछता रिमेनिंग क्वांटिटी बताओ तो आप कह देते इसका 75% बच गया और इसका 75% बच गया। आप कहोगे सर ये तो छोटी सी बात है, यही छोटी सी बात इस सवाल में लगी है। Let us discuss the सवाल। देखो बिल्कुल आराम से कह रहे दो वेसल्स हैं ए और बी, एक है हमारे पास ए, एक है बी, और दोनों की कैपेसिटी कितनी है, 8 लीटर है। ये भरे हुए हैं एसिड और वाटर से, किससे भरे हुए हैं, ए डब्ल्यू लिख लेता हूं, ये ए है, ये बी में भी एसिड और वाटर है। पहले में जो Ratio है एसिड और वाटर का वो 3 और 1 है, और दूसरे में ये जो Ratio है ये 5 और 3 है, ठीक है। अब आगे वो कह रहा है, अब यहाँ पर ना वो घुमा रहा है, इसलिए हम इस सवाल को किसी भी ट्रिक से नहीं कर सकते, किसी भी कंसेप्ट से नहीं कर सकते जो हमने पहले देखा। ये सवाल हमने पहली बार देखा। तो आगे वो क्या कह रहा है, 2 लीटर निकाले जाते हैं बी में से और वो ए में ऐड किए जाते हैं। तो पहले यहां से यहां गया कितना, 2 लीटर। आफ्टर मिक्सिंग थॉरोली, मतलब बढ़िया से अब हमने उसको इसके साथ मिक्स कर लिया। अब 2 लीटर जो है निकाला जाता है सॉल्यूशन ए में से और उसको बी में ऐड कर दिया जाता है। बाद में 2 लीटर यहां से यहां चला गया। तो पूछ क्या रहा है, कह रहा है what is the ratio of acid and water in the final solution B. तो हमें बी में फाइनल बताना है कि एसिड और वाटर का Ratio कितना है। सवाल को करने के लिए हम क्या करते हैं, इसकी एग्जैक्ट क्वांटिटी देख लेते हैं। ये कितने लीटर है, 8, तो 8 है तो 5 और 3 के Ratio में डिवाइड करोगे तो 5 लीटर ये हो गया, 3 लीटर ये सही है, ये तो एकदम। ये 3 प्लस 1 4, ये था कितना 8 लीटर, यानी कि 2 टाइम्स हो रहा है, तो ये एग्जैक्टली 6 लीटर है।
और ये एग्जैक्टली टू लीटर है। हाँ सर, बात समझ में आई। आ जाइए नेक्स्ट स्टेप पे बढ़ते हैं। जब आप यहाँ से दो लीटर यहाँ पर लेके जा रहे हो, जब आप यहाँ से यहाँ दो लीटर लेके जा रहे हो तो कितना पार्ट लेके जा रहे हो? अगर मैं आपसे पूछूं तो आपको सर वन बाई फोर लेके जा रहे हैं। यहाँ से यहाँ कितना लेके जाना है? टू। कितने में से? एट में से। तो आप कितना लेके जा रहे हो? वन बाई फोर लेके जा रहे हो। तो यहाँ पर बचेगा कितना? तो फाइव का थ्री बाई फोर बचेगा। सिमिलरली यहाँ पर भी थ्री का थ्री बाई फोर बचेगा। आप एग्जाम में तुरंत लिख दोगे यार इसका मतलब नाइन बाई फोर है और इसका मतलब हो गया आपका फिफ्टीन बाई फोर। ठीक है, ये हो गया आपका नाइन बाई फोर। ठीक है सर, समझ में आ गया। आगे बढ़िए। तो यहाँ पर आया कितना? तो यहाँ पर वन बाई फोर आया है, तो फाइव का वन बाई फोर यहाँ ऐड कर दो, यानी फाइव बाई फोर तो यहाँ ऐड कर दो। सिमिलरली वाटर वाटर में ऐड होगा तो थ्री का वन फोर्थ तो थ्री बाई फोर हो गया, है ना, सॉरी हाँ थ्री का वन बाई फोर, तो वन बाई फोर आया है, थ्री बाई फोर बचा है, थ्री बाई फोर बचा है और इसका वन बाई फोर इंटू में वन बाई फोर यहाँ पर आ गया। ठीक है, ये कितना हो गया, आपने एलसीएम ले लिया तो ये हो गया आपका फोर, ये हो गया छः चौक चौबीस और पाँच उनतीस, यहाँ पर हो गया चार दूनी आठ तीन ग्यारह बटे चार। अब अब ध्यान से समझना, अगर मैं आपसे पूछूं कि यार यहाँ पर कितनी क्वांटिटी है तो आप कहोगे सर आठ लीटर तो पहले ही थी, अब दो लीटर और आ गई तो अब दस लीटर हो गई। ऐड करके देखो उनतीस और ग्यारह चालीस बटे चार, दस लीटर हो गया ना। अब जब यहां से राइट हैंड साइड में जाएगा तो दो जा रहा है, कितने में से? दस में से, यानी कितना हिस्सा जाएगा? वन बाई फाइव जाएगा। कितना बच रहा है उसको छोड़ो, अब तो हमें केवल ये बताना है यहाँ Ratio क्या है। तो वन बाई फाइव यहाँ से यहाँ जाएगा, तो बताओ ट्वेंटी नाइन का वन बाई फाइव कितना होता है? तो आपने कहा सर इसे वन बाई फाइव से मल्टीप्लाई कर दो, ये इसमें ऐड कर दो, तो कितना आ रहा है? ट्वेंटी नाइन बाई ट्वेंटी। थोड़ा सा मुश्किल है लेकिन भाई तभी तो किसी से हुआ नहीं, हम बस अपने कंसेप्ट्स को क्लैरिफाई करने के लिए सवाल अभी समझ रहे हैं, एग्जाम में छोड़ देना भले। अब यह टाइम रहेगा एक डेढ़ मिनट, दो सवाल बच रहे हैं, हम कर देंगे इसको। ऐसे इलेवन बाई फोर का वन बाई फाइव वहां पे जाएगा तो कितना हो जाएगा? Eleven by twenty. अब समझो हमें तो Ratio बताना है तो ट्वेंटी तो आपस में कटेगा, जब आप एलसीएम लोगे तो एलसीएम ले लिया, यहाँ पर आ गया ट्वेंटी, ऊपर कितना ट्वेंटी नाइन प्लस फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, तो पंद्रह पंजे पिचहत्तर Ratio. यहाँ पर ऐसे ट्वेंटी यहाँ पर आ जाएगा तो नाइन फाइव ज़ा forty five, forty five plus eleven, twenty से ट्वेंटी कट गया तो कितना आ रहा है नौ और पाँच, यहीं लिख देता हूं मैं, तो नौ और पाँच हो गया चौदह, कैरी गया एक, सात आठ नौ दस, एक सौ चार Ratio छप्पन। ठीक है, तो किससे कट जाएगा हमारा? आठ से कट जाएगा, एट वन जा एट और ट्वेंटी फोर थर्टीन और एट सेवन जा, तो तेरह Ratio सात, तेरह अनुपात सात, यानी option number A is the correct answer. क्या समझ में आया?
किया क्या, फिर से अगर रिपीट करें तो यहाँ से यहाँ वन फोर्थ आ रहा था, थ्री फोर्थ बच रहा था, और यहाँ से यहाँ जब जा रहे थे तो वन बाई फाइव जा रहा था, फोर बाई फाइव बच रहा था। That is all. Is it clear? Concept को पकड़ लो यार कि क्या यहाँ पे कोई ट्रिक लगेगी, कुछ नहीं लगेगा, इसे ऐसे ही करना पड़ेगा। बढ़िया सवाल है तभी तो किसी से नहीं बना, ये समझना है, ठीक है। Basic approach is the toughest approach. Basic को छोड़ के सबको ट्रिक्स आती हैं, बेसिक में ही मेन फंसते हैं। आ जाइए, ये I think हमारा आज का लास्ट सवाल है। हाँ जी, ये लास्ट सवाल है। ये सवाल एमटीएस 2022 में पूछा गया था। वंस अगेन यार क्लास के बाद देखना, तुम जान पूछ के लंबे सवाल में वंस मोर वंस मोर कह देते हो, ठीक है। इस सवाल को ट्राई करिए। निलिशा कैसे कर रहे हो सवाल को बताइए। How are you doing this सवाल, टेल मी द कंसेप्ट। बाकी तब तक ट्राई करिए, टाइमर हमने दिया नहीं है, आधी मिनट तो हो गई होगी, बाकी आधी मिनट और लो लो। बेसिक से कौन सा बेसिक बताओ। वैष्णवी कह रही हैं कि बफरिंग हो रही है। यार बफरिंग होनी तो नहीं, एकदम ग्रीन चल रहा है अपना यहाँ पे तो। बताइए, बोलिए देवीलाल जी, करें क्या डिस्कस? आधी मिनट से ऊपर टाइम हो चुका है, आ जाइए। सवाल को देखिए, सवाल क्या कह रहा है, the ratio of the number of hens to the number of goats. तो किसका Ratio दे रहा है ये? हेन और गोट का Ratio दे रहा है, ठीक है। एक फार्म ए है, फार्म ए में ये Ratio कितना है, पांच Ratio चार, और दूसरा फार्म है बी, उसमें ये जो Ratio है वो फाइव Ratio सेवन है। ध्यान से समझना, बी में ये जो Ratio है ये फाइव Ratio सेवन है, ठीक है। अगर हम इन दोनों को मिला देते हैं, what could be the ratio of the total number of hens to the total number of goats in farm A and B taken together. अगर मैं इन दोनों को मिला दूं तो Ratio क्या हो सकता है? उसने ये नहीं बताया है कि आप इसको किस Ratio में मिला रहे हो। क्या ये बात समझ में आ रही है? उसने ये नहीं बताया, उसने कहा है what could be, यानी कि मैं इसे किस, किसी भी Ratio में मिलाऊं, हो सकता है वो ये वन Ratio टू कह दे, टू Ratio थ्री कह दे, तो वो कह रहा है कि बताओ इनमें से कौन सा आंसर हो सकता है, Ratio मैं नहीं बता रहा हूं। अब इसके पीछे लॉजिक डिस्कस करते हैं। देखो ध्यान से समझना, जैसा हमने Mixture & Alligation के लेक्चर नंबर वन में प्लेलिस्ट पड़ी हुई है देखना, हमने बात डिस्कस करी थी कि बीस रुपए के चावल और चालीस रुपए के चावल, ध्यान से सुनो, बीस रुपए के चावल और चालीस रुपए के चावलों को अगर मैं मिक्स करता हूं तो क्या कभी भी प्राइस ट्वेंटी से कम आ सकता है या कभी भी प्राइस क्या फोर्टी से ज़्यादा आ सकता है? नहीं। आप किसी भी Ratio में मिलाओ, वैल्यू इन दोनों के कहीं बीच में ही घूमती रहेगी। वही कंसेप्ट हम यहाँ लगा रहे हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि इस जगह पर ए में, अगर मैं आपसे पूछूं ए में हेन कितनी है, आप कहोगे सर हेन फाइव है, कितने में से? तो नाइन में से। तो क्या आप मुझे Percentage बता सकते हो? आपने कहा सर वन बाई नाइन होता है ग्यारह सही एक बट्टा नौ, तो ये हो गया पचपन सही पाँच बट्टे नौ, सही है। आगे मैंने कहा कि यार बी में कितनी है हमारी गोट हेन, तो आपने कहा सर बी में है हमारी फाइव, कितने में से? सात और पाँच बारह में से, तो सौ में से कितनी हो गई? यहां पर हम क्या निकाल रहे हैं? Percentage ऑफ गोट, तो कितना गया? आपने कहा सर वन बाई ट्वेल्व होता है eight one by three, eight one by three, तो ये कितना हो गया? फोर्टी फाइव बाई थ्री। इसका मतलब ये हो गया आपका फोर्टी वन और टू बाई थ्री। क्या ये बात सही है? बताइए, is it clear to everyone? समझ में आई बात मैं क्या कहना चाह रहा हूं? बताओ भाई, ये बात समझ में आई? हमने यहाँ पे निकाला हेन कितना है फाइव आउट ऑफ नाइन, तो हेन इतने परसेंट है। दूसरे में हेन कितने परसेंट है? फोर्टी फाइव बाई थ्री, यानी एट्टी, क्या होता है आठ से एक बट्टा तीन को पांच से गुणा कर दिया तो कितना हो गया forty one two by three percent, है ना। तो इसका मतलब हम ये बात समझ गए कि यार जो हमारा हेन होगी, हेन की जो Percentage होगी वो इन दोनों के बीच में होनी चाहिए, इसके अलावा कुछ नहीं। आ जाओ ऑप्शन पे, अगर हेन थ्री है कितने में से? टू में से, सॉरी थ्री है कितने में से? फाइव में से, तो ये कितना हो गया three by five, three by five कितना होता है सिक्सटी परसेंट। तो फोर्टी वन और फिफ्टी फाइव के बीच में सिक्सटी आ रहा है, नहीं आ रहा। One by two thirty three one by three, thirty one three one by three दोनों से कम है, नहीं। सेवन बाई इलेवन तो ये कितना हो गया सेवन बाई एटीन, इंटू में कितना हो गया अपना हंड्रेड, तो ये क्या हमारा दो से नौ बार, दो से गया कितनी बार पचास बार, ये आ गया थ्री फिफ्टी डिवाइडेड बाई नाइन, लगभग ये पैंतीस परसेंट है। क्या ये हो सकता है? ये भी नहीं हो सकता। इस पर आ गए, ये कितना है नाइन बाई ट्वेंटी इंटू में कितना हंड्रेड, ट्वेंटी से गया फाइव टाइम्स, नाइन फाइव फोर्टी फाइव, forty five इनके कहीं बीच में आ रहा है। So this is the correct answer. ये है इस सवाल को करने का तरीका। समझ में आया सभी के?
प्रमोद कह रहे हैं रिपीट, रिपीट की प्रमोद स्पेलिंग पहले सही लिखेंगे, R E P E A T. हमने यहाँ पर प्रमोद ये बात डिस्कस करी कि आप इसे गोट से करके देखो, गोट फोर है कितनी में से, नाइन में से, तो गोट का Percentage. इसी तरीके से गोट सेवन है कितने में से, ट्वेल्व में से, उसका Percentage. फिर यहाँ से सबके गोट का Percentage आप देखेंगे तो आपका केवल इस ऑप्शन में इन दोनों के बीच में हमारा आंसर आ रहा होगा। अगर यहाँ से देखा जाए, अगर यहाँ से देखा जाए तो यहाँ पर आपको ये आना चाहिए था कि सर ये वाला जो एक सवाल था ना, कहाँ गया ये वाला सवाल, सर अगर मैं इस सवाल को इस तरीके से करने की सोचूं तो आपको आना चाहिए, क्लास के बाद आए लेकिन ये आना चाहिए कि सर देखो यहाँ पर अगर मैं देखूं आप किस Ratio में मिला रहे हो छोड़ो, लेकिन यहाँ पर एसिड कितना है तो एसिड वन है, कितने में से, फाइव में से, तो ये कितना परसेंट हो गया, ट्वेंटी परसेंट हो गया। मैंने कहा सही है बात। मैंने कहा दूसरे में तो थ्री बाई ट्वेंटी, और थ्री बाई ट्वेंटी का मतलब कितना हो गया, इसका मतलब हो गया सिक्सटी परसेंट, सॉरी पंद्रह परसेंट, ठीक है ना, थ्री बाई ट्वेंटी तो ये हो गया आपका पंद्रह परसेंट। हाँ सर बात सही है। तो यानी हमारा जो आंसर होगा वो कहीं बीस और पंद्रह के बीच में होना चाहिए। तो देखो पहला ऑप्शन कितना है, फाइव बाई एट, ठीक है, तो फाइव बाई एट इंटू में कुछ कुछ गलत तो नहीं जा रहे, जा तो सही रहे। इसका आंसर क्या था भाई, एक्स और वाई का Ratio, नहीं नहीं, ये इसमें कहाँ से लगेगा, उस सवाल में पूछा किस Ratio में मिलाएं, फाइव बाई एट साढ़े बारह, बारह पंजे साठ, नहीं यार इसमें नहीं, इधर पर एक बट्टे पाँच, ठीक है, ये बीस हो गया, ये पंद्रह हो गया, तो वो तो ये वाली चीज आई ना, नहीं नहीं ये सवाल नहीं, ये सवाल नहीं, दूसरा नहीं है कोई। हम्म, यहां पर मैं कह रहा था देखो यार इस सवाल में आप उस चीज को ट्राई करने का सोच सकते हो। देखो वो जो सवाल था जो हमने लास्ट सवाल किया उसमें वो कह रहा था कि इन दोनों को मिलाने पर ये कितना आएगा। ये वाली चीज इस वाले सवाल में हम क्यों नहीं लगा पाए, क्योंकि यहाँ पर उसने ये कह रखा है यार ये हमें लाना है तो किस Ratio में मिलाएं। इस सवाल की अगर हम बात करें इस वाले क्वेश्चन की, इसमें अगर हम देखें तो पहले पार्ट में in a coloured picture of blue of yellow ये is used four by three respectively, तो ये यहाँ पर आपको दिया है फोर बाई थ्री यानी कि फोर बाई सेवन है ना, और यहाँ पर ये दिया है एक दिया है टू बाई फाइव। अब यहाँ पर आप ऐसा हिट एंड ट्रायल अगर करोगे तो दो ऑप्शन आपके सही आ सकते हैं। जैसे यहाँ पर कितना two by five, two by five का मतलब कितना हो गया फोर्टी परसेंट।
ठीक है, यहाँ पर ये कितना है हमारा फोर बाई सेवन, तो वन बाई सेवन चौदह सही दो बटे सात, ये कितना है हमारा, ये फोर बाई सेवन, तो ये हो गया आपका कितना छप्पन, और ये हो गया आपका एट बाई थ्री। ठीक है, तो ये हो गया आपका तीन दूनी छः, fifty eight two by three. तो हमारा जो ऑप्शन होगा वो इससे और इससे दोनों से बड़ा होना चाहिए। तो ये कितना है one by two, one by two कितना होता है फिफ्टी परसेंट, तो वो तो इन दोनों के बीच में होगा, ये करेक्ट नहीं है। ये कितना आ रहा है यार है टू बाई ट्वेल्व इंटू में हंड्रेड, तो वन बाई ट्वेल्व कितना होता है आठ सही, तो ये हो गया सोलह के आसपास, ये भी नहीं है। इस पर आ गए, ये कितना है ट्वेंटी सिक्स डिवाइडेड बाई कितना थर्टी फाइव इंटू में कितना है हंड्रेड, तो ये कितना हो गया पाँच से गए सात बार और पाँच से गए बीस बार, तो ये हो गया आपका फाइव ट्वेंटी डिवाइडेड बाई सेवन। मैं सिर्फ ये बता रहा हूँ कि केवल अगर आप ऑप्शन से करने की कोशिश करो अपने पास, क्योंकि टाइम है आज थोड़ा सा। तो ये कितना आ गया सेवन सेवन या फोर्टी नाइन, यानी ये सेवेंटी से कुछ अधिक परसेंट है, तो ये हो सकता है, लेकिन गड़बड़ इसमें क्या हो जाएगी, ऐसे मत करना। ये मैं समझाने का मेन मोटो ये था इस सवाल को पिक करने का कि इस सवाल में और लास्ट सवाल में अंतर है। वो कह वो ये कह रहा है इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है, यानी वो ये कहना चाह रहा है कि उन चार में से एक ही सही आएगा, एक ही ऐसी वैल्यू होगी जो इन दोनों के बीच में, ये कह लो इन दोनों से अधिक होगी, लेकिन यहां पर मल्टीपल वैल्यू हो सकती है। क्या इस बात को समझ पाए? इसलिए देखो ऑप्शन से जाना हमारा लास्ट ऑप्शन होता है, जब कुछ नहीं समझ में आ रहा, कोई भी हमारे पास तरीका नहीं बचा, तभी हम ऑप्शन से जाते हैं। यहाँ पर ट्रेडिशनल अप्रोच से जाना रीजन समझ पाया, यानी अगर मैं यहाँ पर एक ऑप्शन कर देता 26 Ratio सेवन या 8, तब भी हमारा वो वैल्यू इससे अधिक ही आती, हाँ या ना? तो this was the reason हमने ये सवाल को भी डिस्कस किया। इसी के साथ हम अपने आज के सेशन को दी एंड करते हैं। अब हमारी मुलाकात कब होगी भाई? इसी चैनल पर होगी, अब होगी थर्सडे को। कौन से टॉपिक के साथ होगी? तो इसी टॉपिक के साथ होगी, पार्ट नंबर टू आएगा अब इसका। ठीक है, टाइमिंग क्या है? तो timing is seven P M. Done करें सेशन को the end. Okay, tata bye. I hope आपको सेशन मजेदार लगा हो, कुछ आपने सीखा हो, कुछ वैल्यू एडिशन हुई हो। ठीक, okay, tata bye, good night. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और।